नमस्कार दोस्तों, देश में एंटी पेपर लीग कानून लागू हो ही गया। इतने फेलियर्स के बाद इतने पेपर लीग के बाद देश में पबलिक एग्जामिनेशन प्रिवेंशन आफ अनफेर मीन्स आग दोहजार चौविस लागू हो गया। केंद्रे ने शुकरबार यानि 21 जून की आधी रात को इसका नोटिफिकेशन जारी किया कि कानून भरती पर एक शाओं में नकल और गड़बडियों को रोकने के लिए लाए गया। जिस तरह से हमने देखा कि कैसे पूरे देश में पेपर लीग के लिए विरोधी लहर चलने पर कम से कब तीन साल जेल की सजा होगी। इसे दस लाग तक के जुर्माने के साथ पांच साल तक बढ़ाया जा सकता है। और परीक्षा संचालन के लिए नियुक सर्विस प्रोवाइडर अगर दोशी होता है तो उसे पांच से दस साल तक की जेल की सजा और एक करोड रसला बड़ा कदम माना जा रहा है। लेकिन इसके लागू होते होते परीक्षा संचालन और देश के युवाओ की नजर में सरकार की धज्या उड़ दे हैं। यानि इस कानून को आते आते बहुत देर हो गई है। इससे पहले केंद्र सरकार और जांच एजंसियों के पास पर एक शाओ में गड़बडी से जुड़े अपरादों से निपटने के लिए अलग से कोई भी ठोस कानून नहीं था। आपको बता दें पब्लिक एग्जामिनेशन प्रिवेंशन ऑफ अनफेर मीन्स आक इसी साल 6 फरवरी को लोगसभा और 9 फरवरी को राजिसभा से पार भी बैंकिंग कार्मिक चैन संस्थान यानि आई बीपियस और नैशनल टेस्टिंग एजनसी यानि एंटीय की परिक्षाय शामिल होंगी साथ ही केंद्र के सभी मंत्राल्यों विभागों की भरती परिक्षाय भी इस कानून के दैरे में होंगी इसके तहत सभी अपराद नौ दिनों में एंटीय की तीन परिक्षाय रद की गई हैं पहली नाशनल कॉमन एंट्रेंस टेस्ट 12 जून दुफैर में कराई गई थी और शाम को रद कर दी गई यह परिक्षा चार साल के इंटीग्रेटिट टीचर एडुकेशन प्रोग्राम में एड्मिशन के लिए हो दी सूचना जारी की गई है क्योंकि एंटीय परिक्षायों को लेकर काफी विवादों में आईए अब इस कानून के तहट उन 15 पॉइंट्स को जानते हैं जो अपराद की श्रेणी में मानी जाएंगे किसी परिक्षा का Question Paper या Answer की लीक करने में किसी के साथ शामिल होना बिना अनुमती Question Paper या OMR Sheet अपने पास रखना परिक्षा के दुरान किसी से जवाब लिखने के लिए मदद लेना परिक्षा दे रहे candidate को डारेक्ट या indirect तरीके से मदद करने एक्जाम आंसर शीट या OMR शीट के साथ छेड़ छाड़ करना कौपियों के मुल्यांकन में बिना अनुमती छेड़ छाड़ करना सरकारी एजंसी द्वारा तै परिक्षा के मानकों का उलंगन करना मेरिट के लिए तै डॉक्यूमेंट्स में किसी तरह की छेड़ छाड़ करना पबलिक एक्जाम के लिए तै सिक्यूरिटी मानकों का उलंगन करना किसी एक्जाम, कम्प्यूटर सिस्टम या नेटवर्क में छेड़ छाड़ करना कैनिडेट्स की सीट अरेंजमेंट, एक्जाम डेट या शिफ्ट में छेड़ छाड़ करना किसी एक्जामिनेशन अथॉरिटी को धमकाना या काम करने से रोकना परिक्षा या एक्जाम अथॉरिटी से जुड़ी नकली वेबसाइट बनाना नकली एडमिट कार्ट जारी करना या नकली एक्जाम करना ये तो बात तैह है कि इस कानून के आते आते काफी देर होगे कई बच्चों के भविशे पर सवाल भी उड़ गए बच्चों का परिक्षा प्रणानी पर भरोसा भी उड़ गया और बीजेपी की सरकार पर पेपर लिक सरकार का टाइग भी लगी गया पर इस कानून के आने से काफी चीज़े सुधरेंगी और देखना ये भी होगा कि अब आगे ऐसे बड़े एक्जाम्स में धांदली पर कितनी रोग लग पाएगी क्या बीजेपी सरकार यूआउ का भरोसा जीत पाएगी या नहीं ये तो वक्त ही बताएगा अभी के लिए फिलाल बस इतना ही मुझे दीजिए इजासत खबरों से जुड़े रहने के लिए देखते रहेए क्लिके लिए धन्यवाद